दोस्तों, भारत और न्यूजीलैंड के बीच तीसरा T20 मुकाबला एक बार फिर से बारिश की वजह से रोकना पड़ा है। टीम का स्कोर पिचहत्तर हो चुका है 160 रन का टीम इंडिया लक्ष्य का पीछा कर रही है। ऐसे में मुकाबला अब कितने ओवर का होने वाला है और कितने बजे शुरू होगा? अगर मुकाबला नहीं होता है, यानी कि बारिश आती रहती है तो डीएलएस के नियम के अनुसार पिचहत्तर रन ही टीम इंडिया को नौ ओवर में बनाने थे। तो ऐसे में मुकाबला टाई पर बना हुआ है। क्या सुपर ओवर का खेला जाएगा यह बड़ा मुकाबला? तो सारी अपडेट बताएँगे तीसरे मुकाबले से जुड़ी हुई। आप इस वीडियो को देखते रहिए, वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल पर नहीं हो तो सब्सक्राइब करके बेल बटन जरूर दबा लीजिए। तो आज भारत और न्यूजीलैंड के बीच पहले ही आधा घंटा लेट से यह मुकाबला शुरू हुआ और न्यूजीलैंड ने निर्धारित 20 ओवर में 160 रन बना दिए थे और टीम इंडिया को एक सौ इकसठ रन का लक्ष्य दिया था। जवाब में टीम इंडिया चार विकेट खोकर पिचहत्तर रन बना चुका है और टीम इंडिया नौ ओवर का अपना खेल खेल चुका है। डीएलएस के नियम के अनुसार ही इस वक्त नौ ओवर में टीम इंडिया को पिचहत्तर रन बनाने थे, जो कि स्कोर लेवल पर बना हुआ है। अगर बारिश आती रहती है, यानी कि दिन भर बारिश आती रहती है, तो मुकाबला टाई पर समाप्त होगा और इसका रिजल्ट कोई नहीं निकलने वाला है। अगर मुकाबले में बारिश रुकती है और समय रहता है सुपर ओवर का, तो इसको सुपर ओवर में भी कराया जा सकता है। अगर बारिश और भी जल्दी रुकती है तो मुकाबले में और कम किए जाएंगे। ऐसे में मुकाबले में चौदह चौदह या फिर पंद्रह पंद्रह ओवर का और निर्धारित टारगेट में रन कम करके टारगेट टीम इंडिया को सेट किया जाएगा। दोस्तों, आपको क्या लगता है टीम इंडिया जीत पाएगा नहीं जीत पाएगा? कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं और ऐसी अपडेट के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक शेयर जरूर करें।